नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं chauhanvideos और इस वीडियो में हम बात करेंगे September exam 2020 के RESULT के बारे में, साथ में बात करेंगे early declaration of result के बारे में भी। इसलिए इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। अगर आप पहले मेरे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स की तरफ से क्वेरी की गई कि September exam 2020 जो इस समय चल रहे हैं 17 September 2020 से, उनका RESULT कब तक आएगा और early declaration of result इस बार होगा या नहीं होगा। तो early declaration of result का फॉर्म भरा जाता है और वो फॉर्म जो भरा जाता है early declaration of result के लिए, वो एग्ज़ाम शुरू होने से पहले भरा जाता है। यानी कि एग्ज़ाम शुरू होने से लगभग एक हफ्ते पहले आपको एक form early declaration of result का भरना होता है और अपने रीजनल सेंटर में सबमिट करना होता है। जो ये सबमिट करता है उसका early declaration of result आता है। बाकी स्टूडेंट का जो RESULT होता है वो अपने नॉर्मल टाइम पर ही आता है। तो early declaration of result अगर किसी ने भरा है तो उसका RESULT जल्दी आ सकता है early declaration of result के अकॉर्डिंग, लेकिन बाकी जो स्टूडेंट हैं यानी कि नॉर्मल जो स्टूडेंट हैं उनका RESULT अपने टाइम पर ही आएगा। नॉर्मली जो RESULT आता है आपका वो 30 से 45 दिन के अंदर आता है, यानी कि जब आपका एग्ज़ाम ख़त्म हुए उसके 30 दिन से लगभग 45 डेज़ के बीच में आपको पहली अपडेट देखने को मिल जाती है। यानी कि हो सकता है कि नवंबर में आपका RESULT कंप्लीट आ जाए, नवंबर में आपको RESULT की पहली अपडेट देखने को मिल सकती है। जो September exam है वो 17 September से लेकर 16 अक्टूबर 2020 तक है, तो नवंबर में आपको अपडेट देखने को मिल सकती हैं और नवंबर में आपका RESULT आ जाएगा और डिक्लेयर कर दिया जाएगा। उसके बाद दिसंबर में भी आप एग्ज़ाम दे सकते हैं, जैसा कि IGNOU की तरफ से कहा गया है कि जो September exam नहीं दे पाया वो दिसंबर का एग्ज़ाम भी दे सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। इस वीडियो में।